गोपालगंज के निवर्तमान सांसद और जनता दल यूनाइटेड के टिकट पर गोपालगंज संसदीय सीट से चुनाव लड़ रहे डॉक्टर आलोक कुमार सुमन के द्वारा आज जो है थावे और कटिया प्रखंड के दर्जनों गांवों का दौरा किया गया और एक एक लोगों से मुलाकात करके डॉक्टर आलोक कुमार सुमन ने अपने चुनाव चिन्ह तीर छाप पर वोट देने की अपील की। इस दौरान डॉक्टर आलोक कुमार सुमन का विभिन्न स्थानों पर जोरदार ढंग से स्वागत किया गया। थावे प्रखंड के कई गांवों में डॉक्टर आलोक कुमार सुमन का स्वागत सैकड़ों की संख्या में महिलाओं के द्वारा मंगल गीत गा करके किया गया। आप देख सकते हैं किस प्रकार से महिलाएँ अपने नेता, अपने सांसद डॉक्टर आलोक कुमार सुमन को चारों तरफ से घेर करके मंगल गीत गा रही हैं और उनकी आरती कर रही हैं और यह वचन दे रही हैं कि इस बार आपको पांच लाख से ज्यादा वोटों से हम लोग जिताएंगे और सांसद बन करके जब आप दिल्ली जाएंगे तो नरेंद्र मोदी के जम्बो मंत्रिमंडल में जो है आपको मंत्री बनाया जाएगा और गोपालगंज का आन और बान और शान जो है डॉक्टर आलोक कुमार सुमन के माध्यम से बढ़ेगा। महिलाएं यहां तक नहीं रुकती हैं, महिलाएं आगे कहती हैं कि इस बार निश्चित रूप से डॉक्टर आलोक कुमार सुमन जो है पूरे बिहार में रिकॉर्ड मतों से चुनाव जीतेंगे और दिल्ली जाएंगे। दिल्ली जाते जाते केंद्रीय मंत्री बनेंगे और मंत्री बन करके जब गोपालगंज वापस लौटेंगे तो निश्चित रूप से गो-, गोपालगंज का जो विकास होगा, गोपालगंज में विकास की जो गाड़ी खुलेगी वह गोपालगंज के गली गली और गोपालगंज के गांव गांव तक जाएगी और प्रत्येक मोहल्लों में विकास का जो एक काम होगा वह देखते बनेगा। वहां से डॉक्टर आलोक कुमार सुमन आगे बढ़ते हैं और कटिया प्रखंड के कई गांवों में जाते हैं, जहां हजारों की संख्या में लोगों के द्वारा जगह जगह उनके काफिलों को रोक करके पुष्प वर्षा की जाती है और डॉक्टर आलोक कुमार सुमन का अंग वस्त्र दे करके और पुष्पमाला से जबरदस्त ढंग से स्वागत किया जाता है। समर्थकों के द्वारा आलोक कुमार सुमन का इस कदर स्वागत किया जाता है कि डॉक्टर आलोक कुमार सुमन अपने स्वागत के उस भीड़ को देख करके और अपने स्वागत के उस भाव को देख करके खुद भाव विह्वल हो जाते हैं और हाथ जोड़ करके खड़ा होने के बजाय डॉक्टर आलोक कुमार सुमन को कुछ सूझता नहीं है कि जो उत्साही लोग हैं, जो उत्साही कार्यकर्ता हैं, सबकी आंखें एकदम प्रसन्नता से भाव विह्वल रहती हैं और सब लोग अपने लोकप्रिय सांसद डॉक्टर आलोक कुमार सुमन को माला पहनाने के लिए धक्का मुक्की करते नजर आते हैं। भीड़ इस कदर रहती है, सबकी इच्छा होती है कि मैं अपने सांसद का माला माल्यार्पण करूं, अपने सांसद के गला में माला डालूं और अपने सांसद के साथ एक तस्वीर मेरे मोबाइल में भी कैद हो जाए। डॉक्टर आलोक कुमार सुमन अहले सुबह अपने आवास से निकलते हैं और देर संध्या में जो है अपने आवास पे लौटते हैं। इस कदर हजारों की संख्या में लोगों के द्वारा डॉक्टर आलोक कुमार सुमन का स्वागत किया जाता है, डॉक्टर आलोक कुमार सुमन का वंदन और अभिनंदन किया जाता है और भीड़ से एक ही आवाज निकलती है कि आलोक कुमार सुमन जो हैं नरेंद्र मोदी और नीतीश कुमार के दूत हैं और इनके हाथों को जब हम लोग मजबूत करेंगे तो निश्चित रूप से देश में नरेंद्र मोदी का जो एक नारा है, नरेंद्र मोदी का जो एक सपना है कि अब की पार 400 पार, उसको मजबूती मिलेगी और नरेंद्र मोदी के हाथों को जब मजबूती मिलेगी तो निश्चित रूप से देश का विकास होगा और जब देश का विकास होगा तो प्रदेश और गोपालगंज का विकास भी जो है उसी में समाहित रहेगा।
डॉक्टर आलोक कुमार सुमन के स्वागत में उत्साही कार्यकर्ताओं के द्वारा कई स्थानों पर पुष्पों की वर्षा की जाती है। अपने संबोधन में डॉक्टर आलोक कुमार सुमन कहते हैं कि आप लोगों के स्नेह, आप लोगों के प्यार और आप लोगों के स्वागत का जो यह भाव है, इसको देख करके मैं खुद भाव विह्वल हूँ और आप लोगों के सम्मान में मैं किन शब्दों का प्रयोग करूँ, मेरे शब्दों के अथाह सागर में, मेरे शब्दों के अथाह शब्दकोश में आप तमाम लोगों के स्वागत के लिए, आप तमाम लोगों के वंदन और अभिनंदन के लिए मेरे पास कोई शब्द नहीं है। और आलोक कुमार सुमन अपने हाथों को जोड़े रहते हैं और मंद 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 मुस्कुराते रहते हैं और देखते हैं कि किस प्रकार से लोग उनका स्वागत करते हैं और नरेंद्र मोदी नीतीश कुमार के पक्ष में नारे लगाते हैं। लोग कहते हैं कि अब की बार 400 पार और सिवान से जो, गोपालगंज से जो है डॉक्टर आलोक कुमार सुमन जो है चार लाख से पार करेंगे। डॉक्टर आलोक कुमार सुमन कहते हैं कि इस बार जो है गोपालगंज में विकास की गंगा बहेगी। पिछले पाँच साल के कार्यकाल में मैंने भरपूर विकास किया, जितना मुझसे बन पड़ा उतना विकास करने का प्रयास किया। पाँच वर्षों के कार्यकाल के दौरान जो विकास कार्य अधूरे पड़ गए हैं, निश्चित रूप से इस कार्यकाल में मैं उस विकास के कार्यों को पूर्ण करूँगा और देश के नरेंद्र मोदी का जो सपना होगा, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी का जो सपना होगा, उसको पूरा मैं आप लोगों के आशीर्वाद से निश्चित रूप से करूँगा। वह पूरा तब होगा जब आप तमाम मतदाता बंधु जो हैं, भगवान रूपी जो आप मेरे मतदाता मालिक हैं, आप जब मुझे अपना आशीर्वाद देंगे तब निश्चित रूप से मैं नरेंद्र मोदी के हाथों को और उनके सपनों को मजबूत कर पाऊंगा। डॉक्टर आलोक कुमार सुमन यही नहीं रुकते हैं। डॉक्टर आलोक कुमार सुमन आगे कहते हैं कि गोपालगंज की जनता को मैं बार बार प्रणाम करता हूं और गोपालगंज की जनता का मैं वंदन और अभिनंदन करता हूं, क्योंकि इस कदर गोपालगंज की सम्मानित जनता मेरे मतदाता मालिक मुझे अपना प्यार दे रहे हैं, मुझे अपना स्नेह दे रहे हैं और मुझे अपने आंचल का सहारा दे रही हैं माताएं, और तमाम माताओं का जो प्यार स्नेह अपने इस भाई और पुत्र को प्राप्त हो रहा है, उससे यह साफ हो गया है कि निश्चित रूप से देश में नरेंद्र मोदी जी की सरकार 400 की पार जाएगी और डॉक्टर आलोक कुमार सुमन अर्थात मेरा गोपालगंज का सीट जो है चार लाख के पार जाएगा। सभा को संबोधित करते हुए जनता दल यूनाइटेड के प्रदेश के महासचिव और बड़े पुराने कद्दावर नेता प्रमोद कुमार पटेल कहते हैं कि बिहार में सबसे ज्यादा मतों से डॉक्टर आलोक कुमार सुमन की जीत होगी। प्रमोद पटेल आगे कहते हैं कि बिहार के 40 में 40 सीटों पे एनडीए गठबंधन के उम्मीदवार व्यापक मतों से जीतेंगे। उन तमाम सीटों में सबसे ज्यादा और सर्वाधिक मतों से अगर किसी सीट पे विजय होगी एनडीए गठबंधन की, अर्थात जनता दल यूनाइटेड की, तो वह गोपालगंज का सीट होगा और डॉक्टर आलोक कुमार सुमन जो है चार लाख से ज्यादा मतों से जीत करके और लोकसभा में जाएंगे।
सभा को संबोधित करते हुए जनता दल यूनाइटेड के जिला के वरिष्ठ नेता रामाशीष सिंह जी कहते हैं कि डॉक्टर आलोक कुमार सुमन जैसे व्यक्ति को अपना एक एक मत देने के लिए गोपालगंज की सम्मानित जनता व्याकुल है और लोग इंतजार कर रहे हैं कि 25 तारीख कब आए कि हम लोग एक एक अपना मत दे करके डॉक्टर आलोक कुमार सुमन को ज्यादा से ज्यादा मतों से जिता करके दिल्ली भेजें। जब आलोक कुमार सुमन दिल्ली जाएंगे तो देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हाथों को मजबूत करेंगे। सभा को संबोधित करने वालों में जनता दल यूनाइटेड के नेता ललन मांझी के अलावे काफी संख्या में लोग रहते हैं और सब लोग यही कहते हैं कि देश में अब की बार 400 पार और गोपालगंज में डॉक्टर आलोक कुमार सुमन जो है चार लाख से ज्यादा मतों से जीतेंगे। बहरहाल आप मुझे मेरे पेज पे देख रहे हैं और डॉक्टर आलोक कुमार सुमन के बारे में आप क्या सोचते हैं, उनके उत्साही कार्यकर्ताओं के द्वारा जिस ढंग से आलोक कुमार सुमन का प्रत्येक पग पग पे स्वागत किया जा रहा है, उन तस्वीरों को मैं आपको दिखा रहा हूं। महिलाएं किस ढंग से डॉक्टर आलोक कुमार सुमन के स्वागत में मंगल गीत गाती हैं, उन तमाम चीजों को मैं आपको दिखाने का प्रयास कर रहा हूं। आप भी कमेंट करेंगे और बताएंगे कि गोपालगंज में किस प्रकार की लहर चल रही है। आपके कमेंट की मुझे प्रतीक्षा रहेगी। तब तक आप तमाम लोगों को नमस्कार।